गाइस तो चलो आज बनाते हैं टेस्टी सी chana daal lauki। तो तेल में मैंने डाला राई एंड सूखी लाल मिर्च और उसमें डाल दी है ये लौकी। अच्छे से इसको थोड़ा क्रिस्पी क्रिस्पी सा करेंगे। उसके बाद इसमें भिगी हुई chana daal डालेंगे और नमक डालकर थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको पकने दूँगी जब तक कि दाल और लौकी गल नहीं जाती। उसके बाद हम थोड़ा सा जब तक हमारी chana daal और लौकी गल रही है तब तक हम मसाला प्रिपेयर कर लेंगे। तो उसके लिए लहसुन, अदरक और जीरा को मैंने कूट लिया है। कूटने के बाद इसमें सूखी लाल मिर्च का पाउडर, साथ ही हल्दी पाउडर एंड धनिया पाउडर डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे और इसको साइड में रख देंगे। अभी क्या करेंगे, जो chana daal एंड lauki है वो हमारी गल गई है तो उसमें डाल देंगे ये पेस्ट और इसको अच्छे से कुक होने देंगे जब तक कि जो फ्लेवर्स हैं वो नहीं आ जाते। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा टोमेटो प्योरे और हरा धनिया एंड इसको कुक करेंगे और हमारी chana daal lauki बहुत ही टेस्टी सी बनकर यहाँ पे तैयार है। तो एंजॉय करें इसे और मुझे फॉलो करें। Thank.